Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे न्यूजन इंडस्ट्रीज़ के बारे में। तो यहाँ पे पहले हम लोग देख लेंगे कंपनी के थोड़े बहुत फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और फिर हम लोग वहाँ पे देखेंगे किन लेवल्स पे हम लोग को यहाँ पे आके बाइंग करनी चाहिए और टारगेट फिर हम लोग क्या ले सकते हैं। अभी पहले चीज़ से देखो, रिजल्ट आया है इनका अभी 19 जुलाई को, कल आया था मतलब, और उसी के साथ साथ आज कंपनी 11% के साथ ऊपर गई है। अब यहाँ पे रीज़न देखो सिंपल है, यहाँ पे पिछले ईयर ऑन ईयर देखा जाए तो चेंजेस अच्छे आए हैं, मतलब 33% से सेल बढ़ी है। Earning before interest tax depreciation अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग को 57% से बढ़ा है, नेट प्रॉफिट 48% से और ईपीएस यहाँ पे 49% से। मतलब कंपनी के अंदर चेंजेस आए हैं और पॉजिटिव रिजल्ट आए हैं। पिछले क्वार्टर से देखोगे तो थोड़ा सा आप लोग को बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं मिलेंगे, बट ईयर ऑन ईयर अगर चेक किया जाए तो ईयर ऑन ईयर चेंजेस यहाँ पे अच्छे आए हैं, मतलब रिजल्ट फिलहाल अभी अच्छा पोस्ट किया है इन्होंने। तो उसके साथ साथ कंपनी का यहाँ पे प्राइस भी उसी हिसाब से आज ऊपर गया है, 12% के आसपास यहाँ दिखा रहा है। चार्ट पे जाओगे तो 11% के आसपास है, इसमें थोड़ा सा लेट अपडेट होता है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इसका डेफिनेट एक मीनिंग निकाली जाए तो ये है कि मार्केट इस समय रिवॉर्ड दे रहा है उन कंपनीज को जो अच्छा अच्छा रिजल्ट पोस्ट कर रहे हैं, और जो बेकार रिजल्ट पोस्ट कर रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा पनिश नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं मार्केट कन्वर्ट हो रहा है, बेयर मार्केट से बुल मार्केट की तरफ ट्रांजिशन कर रहा है। अगर ये बेयर मार्केट होती तो अच्छा रिजल्ट आने के बाद भी कंपनी बहुत ज़्यादा मूव ना करती और बेकार रिजल्ट आने पे कंपनी यही 12-13% पिटी होती। तो ये मतलब एक थ्योरी है या कह सकते हो थीसिस है यहाँ पे कि हम लोग फिलहाल अभी यहाँ पे बाइंग करना इनिशिएट करना स्टार्ट कर सकते हैं। और ये चीज़ हम कई समय से बोल रहे हैं आप लोग को, IT के अंदर बाइंग करनी है तो कर सकते हो। मार्केट कैप वाइज देखी जाए तो 5,600 करोड़ है। यहाँ पे कंपनी के मार्जिन 19% है। IT के अंदर मार्जिन देखना इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि वो बताता है कंपनी की अहमियत क्या है IT sector के अंदर। तो 19% मार्जिन अच्छी बात है। यहाँ पे कंपनी की सेल्स 15%, प्रॉफिट 15%, स्टॉक की भी 31%, तो कंपनी की वैल्यूएशन वगैरह फिलहाल यहाँ पे ठीक है। डेट टू रिजर्व देखा जाए तो डेट टू रिजर्व यहाँ पे इन्होंने अच्छे खासे मेंटेन करके रखे हैं, मतलब कंपनी के फंडामेंटल्स अभी तक जहाँ पे उन्होंने चेक किया है वो अच्छा है। यहाँ पे सेल्स कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है, मार्जिन यहाँ पे स्टेबल है। नेट प्रॉफिट देखोगे तो नेट प्रॉफिट इंक्रीज कर रहा है, तो इसका मतलब है कंपनी बहुत ही कंसिस्टेंट वे में ग्रो कर रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे कम हुई है, एफ I की होल्डिंग बढ़ी है, डी I की होल्डिंग बढ़ी है, पब्लिक की होल्डिंग भी बढ़ी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में कोई मेजर चेंजेस नहीं है। प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, बट उसको एज ए नेगेटिव वे में आप लोग मत लीजिएगा यहाँ पे, क्योंकि ये चीज़ बहुत पहले ही हो गई थी, रिसेंट टाइम्स में तो हुआ नहीं, 2021 के आसपास हो गया था। तो कैपिटल रेज करने के लिए भी प्रमोटर्स अपनी शेयर बेचते हैं, ऑल्दो बाइंग करना पॉजिटिव माना जाता है। अब यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे हमने बोला था इन वाले लेवल्स पे कि अगर आपको यहाँ पे बाइंग करनी है तो बाइंग करके छोड़ देना, इस टारगेट तक ऑल टाइम हाई तक कंपनी जा सकती है। सत्तर परसेंट के रिटर्न के आसपास का था यहाँ पे, हमने बोला था हो सकता है तीन महीना ले, हो सकता है छः महीना ले, लेकिन अगर यहाँ पे सत्तर परसेंट की बात हो रही है तो छः महीना भी बेकार नहीं है। यहाँ पे वन एटी फोर डेज लगे। अब यहाँ पे फिलहाल देखा जाए तो फिर से एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, पुरानी ड्राइंग्स हटाते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखा जाए तो इन वाले लेवल से फिर से breakout देखने के लिए मिला है। अब यहाँ पे तो ग्यारह बारह परसेंट, तेरह परसेंट, बारह परसेंट जितना भी भागा है भाग गया है अभी के लिए, लेकिन थोड़ा सा इस वाले लेवल पे ऐड करना थोड़ा सा एक डिफिकल्ट टास्क है, तो थोड़ा सा हम लोग को वेट करना पड़ेगा। दो तीन दिन यहाँ पे रिजेक्शन ले, रिजेक्शन मतलब थोड़ा सा पॉज ले, यहाँ पे पॉज करने के बाद जब कंटिन्यू करेगा इन वाले लेवल से तब हम लोग बाइंग कर लेंगे यहाँ पे स्टॉप लॉस डाल के। अदरवाइज यहाँ पे अगर आप लोग इस लो में बाय करोगे तो स्टॉप लॉस डालना पड़ेगा आपको इन वाले लेवल्स पे, जो कि होगा इसका ग्यारह बारह परसेंट नीचे, और फिर वहाँ पे फंसने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। अगर नीचे आएगा तो ग्यारह बारह परसेंट का लॉस मतलब बहुत बड़ी चीज़ होती है। लाख रुपए डालोगे तो दस हज़ार का तो वैसे ही नुकसान हो जाएगा उसमें फिर। अब यहाँ पे देखा जाए फ्रेश बाय करके आप लोग को इसको छोड़ देना है कुछ समय के लिए, एटलीस्ट छः महीना सात महीना इसको छोड़ देना। अगर थोड़ा सा रिस्क आप लोग कम लेना चाहते हो तो सिंपल आप लोग देख लेना कि अक्टूबर तक के अंदर भाग रहा है तो ठीक है, अक्टूबर के तक नहीं भागता है मतलब अक्टूबर के बाद भी नहीं चल रही है, तब समझ जाना कुछ सीरियसली दिक्कत है। उस केस में थोड़ा सा रीटेस्टिंग वगैरह हो सकता है, थोड़ा सा नीचे आ सकती है IT sector, in fact whole market नीचे आ सकती है अगर अक्टूबर तक के अंदर हम लोग को थोड़ा बहुत रनअप यहाँ पे नहीं मिला तो। अब क्यों कह रहे हैं ऐसा एक्सप्लेन करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, बस इतना समझ लो कि ये डेटा इंटरेस्ट रेट को देखते हुए बोल रहे हैं एक तरह से। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.